Hi friends, welcome to Shinys Menu.
तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक और बहुत ही यूनिक हट के एक स्नैक्स की रेसिपी लेकर आई हूँ, potato cheese balls. ये स्टफ्ड बॉल्स हैं जिन्हें बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप देख सकते हैं वीडियो में कि इसके अंदर कितना चीज़ है। इसके अंदर जो मैं स्टफिंग यूज़ कर रही हूँ वो भी बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल है। सिर्फ एक रोटी बेलना है आपको और आप इतने सारे cheese balls बना के अपने रेडी कर लेंगे। कोई मेहनत नहीं है, बट उतना ही टेस्टी है इसे खाना। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। तो चलिए मेरे किचन में अब बनाना शुरू करते हैं potato cheese balls. तो cheese balls बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग एक डो बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो देखिए बोल में मैंने एक अंडा लिया है, दो टीस्पून यहाँ पर मैंने डाल दिया है शुगर, डेढ़ टीस्पून यहाँ पर मैं ईस्ट डाल रही हूँ, ये एक्टिव ईस्ट है, दो टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल, आधा कप यहाँ पर मैंने दूध डाला है और वन फोर टीस्पून यहाँ पर मैं डाल रही हूँ सॉल्ट। इन सब चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर देना है। अब यहाँ पर आपको डेढ़ कप मेजरिंग कप से डेढ़ कप यहाँ पर आपको मैदा डालना है। एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जितनी भी चीज़ें आप इस डो को बनाने में यूज़ कर रहे हैं वो सब रूम टेम्परेचर होनी चाहिए, ठंडी या गर्म आप बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। इन सबको अब आप मिक्स करिए और एक सॉफ्ट डो बनाकर आपको रेडी कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर एक सॉफ्ट सा डो बनकर रेडी हो गया है। इसे कम से कम दो तीन मिनट के लिए अच्छी तरीके से गूंद लीजिए ताकि ये थोड़ा सा स्मूथ हो जाए और इसको कवर कर देंगे हम दस से पंद्रह मिनट के लिए या फिर बीस मिनट के लिए। उस बीच में हम लोग अपनी फिलिंग बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो चलिए इसको कवर कर देती हूँ। तो देखिए स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के आलूओं को उबाल लिया था। उबाल के मैंने इन्हें ठंडा कर लिया है और अब आपको फोर्क की हेल्प से इन्हें बिल्कुल मैश कर लेना है। यहाँ पर मैं आलू यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चिकन का बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर shredded chicken, cooked shredded chicken आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। जैसे चिकन के आप बोनलेस पीसेस लीजिए, उसमें थोड़ा सा नमक और काली मिर्च डाल के आप उन्हें पका लीजिए, उसके बाद उसे आप श्रेड कर लीजिए। तो देखिए आलू यहाँ पर अच्छी तरह से मैश हो गए। मैंने दो टेबलस्पून स्वीट कॉर्न डाल दिया है, एक छोटी प्याज डाल दी है। अब मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप हरी शिमला मिर्च डाली है, वन फोर्थ कप से थोड़ा सा कम यहाँ पर मैंने चॉप्ड कैरेट डाल दिया है। आप चाहें तो शिमला मिर्च कोई सी भी कलर की ले सकते हैं। वन टीस्पून यहाँ पर मैंने डाला है chilli flakes, हल्का सा नमक, आधा टीस्पून नमक डाला है, वन फोर टीस्पून काली मिर्च डाली है, आधा teaspoon Kashmiri red chilli powder डाला है अच्छा कलर आने के लिए, एक टेबलस्पून चिली सॉस डाला है और एक टेबलस्पून मैं यहाँ पर डाल रही हूँ tomato ketchup. तो देखिए इस स्टफिंग में मैंने दो टेबलस्पून मायोनीज़ भी डाला था, ज़रूर डालेगा, बहुत अच्छा टेस्ट देगा। मिक्स करिए और इसको साइड में रख दीजिए।
अब देखिए यहाँ पर हो गए हैं बीस मिनट, आटा भी अच्छी तरीके से सेट हो गया है। आप चाहें तो इस आटे को दो इक्वल पोर्शंस में डिवाइड कर दीजिए और उसके बाद आप रोटी को बेलिए। बट यहाँ पर मैंने पूरा ही आटा ले लिया है। थोड़ा सा सूखा आटा से हम इसको डस्ट करेंगे और इसकी एक बड़ी सी रोटी बनाकर रेडी कर लेंगे। अगर आप इतनी बड़ी रोटी नहीं बना पा रहे हैं तो कोई मसला नहीं है, इस आटे को आप आधे पोर्शन में डिवाइड करके फिर आप दो रोटी बना लीजिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा रोटी बनाकर रेडी कर लिया है। एक बात का ध्यान रखना है कि ज़्यादा पतली रोटी बिल्कुल मत बेलिएगा, हल्का सा थिकनेस रखिएगा। अब आप एक स्टील की कटोरी से या फिर कुकी कटर से इसको ऐसे सर्कल में कट कर लीजिए। तो ये छोटी-छोटी हमारी पूरियाँ बनकर रेडी हो गई हैं और जो बचा हुआ आटा है उसको ढक कर रखिएगा, दोबारा हम यही प्रोसेस करेंगे। तो अब हमें क्या करना है कि ये जो कट करके रखी हुई पूड़ियाँ हैं उनके ऊपर हम अपना चीज़ रख देंगे। तो यहाँ पर आप कोई सा भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं, मैं यहाँ पर मोज़रेला यूज़ कर रही हूँ, आप कोई सा भी प्रोसेस चीज़ यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर चीज़ सारी पूरियों में रख दिया है। अब जो हमने अपनी स्टफिंग बना के रखी थी ना, एक एक स्पून आप वो भी सारी पूरियों पे ऐसे रखते चले जाएंगे, चीज़ के ऊपर ऐसे रख दिएगा। बहुत ही अच्छा स्टफिंग है। इस स्टफिंग से आप सैंडविच भी बना सकते हैं, आलू के पराठे भी बना सकते हैं, मतलब इतना अच्छा ये स्टफिंग है। अब आपको क्या करना है कि ये पूड़ियों के साइड में आपको थोड़ा सा पानी लगाना है। पानी हम इसलिए लगा रहे हैं ताकि जब हम इसको सील करें तो ये तेल में जाके खुले ना। पानी लगा दिया है मैंने यहाँ पर और इसको अब हम उठा के बिल्कुल बंद कर लेंगे, एक पोटली सी बना लेंगे, एक बॉल सा बना लेंगे। तो जैसे हम लोग आलू के पराठे स्टफ़ करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही करना है। तो देखिए आसानी से हो जाएगा। और यहाँ पर हमने पानी भी लगाया ना, तो ये सील बिल्कुल भी खुलेगा नहीं जब आप इसको फ्राई करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा एक cheese balls बनकर रेडी हो गया है। पर ध्यान रखिएगा अच्छी तरीके से इसको आप सील करिएगा। तो सारे बॉल्स को मैं इसी तरीके से सील कर लूँगी। देखिए मैं किस तरीके से कर रही हूँ। पानी ज़रूर लगाइएगा, उससे क्या होगा ना, बिल्कुल भी आपकी जो ये बॉल्स हैं खुलेंगी नहीं, कहीं से भी स्टफिंग आपकी बाहर निकलेगी नहीं। तो सारे मैं अभी ऐसे ही कर लेती हूँ। दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करिएगा और उसके जस्ट अपोजिट जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करेंगे तो मैं जितनी भी रेसिपीज़ डालती हूँ ना उन सब का नोटिफिकेशन आपको आएगा। तो चलिए यहाँ पर सारे बॉल्स इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर सारे बॉल्स मैंने रेडी कर लिए हैं, बिल्कुल परफेक्टली मैंने बॉल शेप में बना लिया है इन्हें। अब आपको एक प्लेट में इनको रखते चले जाना है और इसे तकरीबन पाँच दस मिनट के लिए कवर करके छोड़ दिएगा, थोड़ी सी ये और फर्मेंट होने के लिए। पाँच मिनट के बाद मैं अब यहाँ पर इसे फ्राई कर रही हूँ। तो तेल का आपको ध्यान रखना है, तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम फ्लेम पे आपको इसे फ्राई करना है और डालते ही तुरंत आपको इसे पलट लेना है। एक बात का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि इसमें हमने चीनी वगैरह डाला है अपने डो में, तो चीनी बहुत जल्दी तेल में जाकर कैरमलाइज्ड हो जाती है। तो यहाँ पर इसको तकरीबन तीन मिनट ही लगेगा, तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पे और ब्राउन होने तक, गोल्डन ब्राउन होने तक आप इसको फ्राई करके निकाल लीजिए। तो देखिए एक बैच बनकर रेडी भी हो गया।
मैंने जितनी देर में आपसे बात की उतनी देर में हमारा एक cheese balls का सेट बनकर रेडी हो गया है। तो सारे cheese balls को आप इसी तरीके से फ्राई कर लीजिए। मैक्सिमम तीन से चार मिनट लगेगा मीडियम फ्लेम पे। और ध्यान रखना है बॉल्स बनाने के बाद उन्हें पाँच से दस मिनट के लिए आप प्लेट में कवर करके छोड़ दिएगा ताकि थोड़े से और फर्मेंट हो जाएं। और तेल में डालते ही इन्हें तुरंत अलट पलट करके आप फ्राई करके निकाल लीजिए। तो देखिए यहाँ पर हमारे सारे cheese balls बनकर रेडी हो गए हैं। फ्लेम का ज़रूर ध्यान रखिएगा, हाई फ्लेम पे बिल्कुल मत फ्राई करिएगा क्योंकि हमने डो में शुगर डाला है तो शुगर बहुत जल्दी कैरमलाइज हो जाती है और बहुत जल्दी डो में कलर आ जाता है। तो यहाँ पर बढ़िया सा हमारा potato cheese balls बनकर रेडी हो गया है दोस्तों। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं।
cheese balls को फ्राई करने के बाद आप उन्हें पाँच से दस मिनट प्लेट में कवर करके रखिएगा। उससे क्या होगा ना कि आपके जो cheese balls हैं बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। मैं आपको यहाँ पर एक cheese balls ऐसे तोड़ के दिखाती हूँ और आप देख सकते हैं अंदर कितना चीज़ी है ये। मैंने इस डो बनाने में अंडे का यूज़ किया है। अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो यहाँ पर अंडे का स्किप आप कर सकते हैं। और आप देखिए यहाँ पर कितने बढ़िया से सॉफ्ट cheese balls बन के हमारे रेडी हो गए हैं। यहाँ पर मैंने पोटैटो फिलिंग यूज़ किया है। आप चाहें तो चिकन का फिलिंग भी यूज़ कर सकते हैं, पनीर का फिलिंग भी आप यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको मेरा ये रेसिपी पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए अगली और अच्छी रेसिपी के साथ आऊँगी, तब तक के लिए बाय बाय।